हारू फीक्स सैमसंग M02 फ्लाइट मोट नोट वर्किंग प्रॉब्लम नमस्कार दोस्तों सवागर आप सभी का तिकिराज यूटुब चैनल पर तो दोस्तों आज की इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है अपने सैमसंग के दिवाइस में फ्लाइट मोट नोट वर्किंग प्रॉब्लम सॉल्फ कैसी कर सकते हैं ठीक है अगर आपका जो यहाँ पर दोस्तों फ्लाइट मोट है काम नहीं कर रहा है तो इसके रिलेटेट भी दोस्तों मैं आपको कुछ सॉलुशन बताने वाला हूँ जो भी दोस्तों यहाँ पर सॉलुशन के लिए ठीक है तो उसके लिए दोस्तों आपको इस्टेब आपको फॉलो करना है आपकी डिवाइस में दोस्तों आपका प्रॉब्लेम भी सॉफ हो जाएगा वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते करते हैं और यहां पर दोस्तों हम देखते हैं किसे इसको फिक्स किया जा सकते हैं सबसे पहले दोस्तों आप यहां पर अपने डिवाइस को रिश्टार्ट कीजिए रिश्टार्ट करने के बार अपना सीम को जो ही इजेक करके इंसर्ट करके देखिए ठीक है सीम को बाहर प general management पर जाए और यहाँ पर आपको reset option select करना है सबसे पहले reset network setting पर click किजिए और reset setting पर click करके mobile password यहाँ पर भर दीजिए ठीक है mobile password भरने के बार आपका network setting reset हो जाएगा उसके बाद check करके देखे अगर solve हो जाते problem ठीक है लेकिन अगर आपको अभी भी problem हा रहा है तो आप reset all setting पर click करें and reset setting पर click करके mobile password भर दीजिएगा mobile password भरने के बाद दोस्तों आपका setting reset हो जाएगा and then mobile को restart कीजिए restart करने के बाद connection पर जाए और दुबारा से flight mode को enable करने के कोशिश करें ठीक है आपका problem solve हो जाना चाहिए अगर solve हो जाता ही ठीक है अगर आपको अभी problem आ रहा है तो दो software update करने के बाद दोस्तों इस तरीके का जो problem रहते हैं वह दोस्तों यहाँ पर fix हो जाते हैं तो software को update करें software update जैसे ही होगा दोस्तों आप flight mode को दुबारा से enable करके देखीगा आपका problem solve हो चुका होगा तो इस तरीके से दोस्तों आप जो है अपने flight mode not working problem solve कर सकते हैं ठीक है by any chance मान लिजे दोस्तों यहाँ पर आभी भी आपका flight mode काम नहीं करें आपने सब कुछ solution किया software को भी update किया फिर भी problem आ रहा है तो general management पर जाए इस तरीके से दोस्तों आप अपने problem को यहाँ पर solve कर सकते हैं उमीद करते हैं आपको वीडियो पसंद होगा थैंक्स फॉराचिंगा